दो लोगों के बीच में मामुली से जगड़े को किस तरह से हिंदू संगंधट ने धार्मिक रंग दे कर मुस्लिम होटल चलाने वाले मालिक को बीच रास्ते पर लाकर उसकी बेरहमी से पीटाई की गई इस मुस्लिम लड़के को पीटता देख बीच बचाव करने के लिए उ मगर इन दोनों को भी इस दोरान चोट लग गई और जो प्रेगनेट महिला थी उसको मिसकेरज हो गया है दरसल ये पूरा मामला तिलंगाना का है नर्सापूर में ख्वाजा मुयनुद्दीन नाम का एक होटल है और होटल में कैस सिलेंडर लाने वाले ड्राइवर से जो है पहुँच गए और इस मुस्लिम लड़के को पकड़ कर उसकी पिटाई करते हुए रोट पर ले आते हैं जोर जोर से जैश्री राम के नारे लगाते हुए उस मुस्लिम लड़के को इस फीड़े ने किस तरह से पीटा दोड़ा दोड़ा कर उस मुस्लिम लड़के को मारा जा रहा था किस तरह से एक मामूली सी विवात को जो है धार्मिक रंग दिया गया और इस मुस्लिम लड़के को यहां पर पीटा जा रहा है जिसका नाम मुईनुद्दीन बताया जा रहा है मुईनुद्दीन को पिटते देख उसकी मा और बहन यह दोनों वहां पर पहुंच जा रहा है कि यह साथ माई का था लेकिन खबरों में अब सामने आया है खबरों के मताबिक पुलिस ने भी तक कुछ खबर सामने नहीं आई है वहीं इस पूरे मामले को लेकर MBT यानि की मजलिस बचाओ तहरीक के नेता अमजदुल्लाख खान ने भी आवाज उठाया है क्या कुछ उन्होंने कहा है आपको सुनाते हैं मैं अमजदुल्लाख खान स्पोक्स्मेन MBT इतनी देर रात गए आपके दर्मियान आने की वज़े ये है कि आज से कुछ दिन पहले नरसापूर नरसापूर यानि जो संगा रेड़ी से थोड़ा आगे एक छोटा सा गउं है बल्क आज के दोर में जो है काफी डिवलप्मेंट आए चुका है और ये जो है मेदक डिस्ट्रिक में आता है नरसापूर यानि साथ में दो हजार तेवीस के दिन एक छोटा सरका वाकिया हुआ उसको कम्यूनल रंग देकर आए दिन मैं मुसस्थि ये बात कह रहा हूँ के तिलंगाने में जो है हर छोटे मोटे मसले को इसको कम्यूनल एंगल देकर मॉब लिंचिंग स्टाइल में मारा जा रहा है और हमारे तिलंगाने की पॉलीस जो है वन सैड़ेट बिलकुल सैलेंट रह रही है तो ये जो नरसापूर का वाकिया है बड़ा ही शरमनाक वाकिया है ये तो साथ में दोहजार तेवीस के दिन ऐसा होता है कि कोई खाजा मुहिन अद्दीन नामी एक नوجवान लड़का है उ जो नरसापूर चौरस्ते पर ही उनकी एक होटल है बाजुक मकान कुछ है उनका ये लड़का जो है गैस सेलिंडर को आर्डर करता है तो उनको गैस सेलिंडर आता है जो आटो ड्रेवर रहता है तो वो आटो ड्रेवर जो है दोनों में कुछ बहस तकरार होती ये खाजा और वो लिंगम में जो आटो ड्रेवर है तो आटो ड्रेवर जो इत्फाक से वो स्वामी का साई बाबा का माला दालावा रहता हूने तो दोनों में बह्स हुई इनों उनको मारे उनको दोनों एक दूसरे के गल्लम गुसम पटी कर लिए ये वाकिया हुआ सुबा का ही है तो होना तो ये चाहिए था कि लिंगम जो है जाकर पॉलीस में कंप्लेंड करना पॉलीस वाले जो है खाजा मुहिन अद्दीन को गिरफतार करके वो स्वामी के साथ बत्तमीजी करने के लिए उसको गिरफतार करना चाहिए था आईसा नहीं हुआ, नहीं होने के सूरत में, यहने जिस तरीखे से फिरखा परस्ती जो बामे उरुच पर है, मैं अक्सर यह पूछता हूँ कि तिलंगाने में क्या केसी आर की हुकूमत चल रही है, या बीजेपी की हुकूमत चल रही है, क्या कीचनरडी चीफ मिनिस्टर है, यह बात हमको समझ में नहीं आ रहा है, तो वहां का एक काउंसलर है, राजिंदर, जिसका नाम है, जो बीजेपी से जिसका तालुख है, एक कुछ देर के बाद में, पूरे लोगों को जमा करता है वहाँ पर, ज्यादातर लोग जो है, दूसरे मुखामत के हैं, सारे स्वाम लोग भी है, उसमें नार्मल लोग है, तो यह लिंगम को साथ लेकर, यह जो काउंसलर है, राजिंदर, बीजेपी का, उसमें और राजिंदर यादव एक है, और आपके बुचेश यादव, मलेश गौड, प्रभू स्वामी, किरन स्वामी है, सारे लोग मिलकर, इसके होट है, वहाँ के नरसापूर के साई, उसको लाकर जब मारते हैं, तो उसके जईफ मा और उसकी बहन, जो फुली प्रेगनेंट है, यह दोनों जो है, उसको बचाने की कोशिश करते हैं, खाजा मुहिन अद्दिन को, चौरस्ते पे लाके हैं, मार के, जैस याराम, जैस याराम क को खीच के, उसको लाके मार रहीं, और यह देख सकते कि आप, यह आप लोग देख सकते हैं, यह इसमें देखी आप, चो उसकी बहन हैं, जैस मा हैं, जैस तो देखिए, इसको बचाने की कोशिश कर रही है, यह जो हरेने हैं, यह मा हैं, और यह बहन हैं, यह खाजा मुहिन यह दिन को बचानी की कोशिच की जाती है और इसको बाल पकड़के घर से निकालके यह जो कौंसलर है राजिंदर यह जो बीजेपी का कौंसलर है यह मुशशिल यह लंगा नाच नर्टापूर चोरस्ते पे चलता रहा जेकि आप मार रहे हैं पूरे हिंदू युवावाहनी बीजेपी आरेसेस के वरकर्स जो है मार रहे हैं इसको अज इसके बाद में जो है लंबा वीडियो है यह तकरीबन तीन मिनित तक इसको मारते रहे यह वीडियो तीन मिनित का एक वीडियो है और एक एक वीडियो देखिया इसको घर में से खिचके निकाल रहे हैं बाला पक ये खोगा देशिए एक और एक वीडियो है ये सही की मौजूदगी में मार रहा है इसको तो एक साहिब तोकी में उन्हों बचाने की कोशिश कर रहा है तो मेरा बुलना का मतलब ये है कि आप पहले ये गोर करिए जो लोग माला दालते हैं वो साही बाबा के फालोवर्स रहते हैं और साई बाबा के जो फालो और से ये लोग जैसी आराम नहीं बोलते यानि साई बाबा के माला डालने वाले बहुत कम यानि मैं तो आज तक नहीं देखा मुझे ज्यादा मालूमात नहीं है तो ये लोग जो है जो जैसी आराम बोलके नारे लगा रहे थे ये खुद नारे को बदनाम कर रहे हैं इसका गलत इस्तिमाल कर रहे हैं तो साथ में दो हजार तेविस के दिन पहले एक छोटा सरका वाक्या हुआ जिसमें गैस के उन्वान पर एक खाजा मुहिन अद्दिन और लिंगम ये दोनों की बहस तक्रार कुछ चोटा मुटा जगडा हुआ उसके तकरीवन कुछ घंटों के बाद में है ये जो काउंसलर है राजिंदर बीजेपी का काउंसलर लोगों को जमा करता है इनको जमा करके जो है पूरे लोगों को इसके होटल पे ये कलियानी होटल पर हमला करता है और हमला करने के बाद में जो है उनके वालिदा को और उसकी हमिला बहन को इतना मारते हैं लोग के मुझे ये पता चला कि उसकी जो हमिला बहन थी उसका जो है पेट में बच्चा मर जाता है और उसको दवाखने में एडमिट किया गया है आज की तारीख तक भी और इमीरियेटली मौके वारदात पे खाजा मुहीन अद्दिन को गिरफतार करके उसको रिमांड कर जा जाता है आज वो बेल पर आया बोलके मुझे इतला मिली खाजा मुहीन अद्दिन तो ये जो वाकिया पेश आया खाजा मुहीन अद्दिन को मारे खाजा मुहीन अद्दिन लिंगम को मारा उसको गिरफतार करे ठीक है खानून अपना काम किया लेकिन ये क्या खुंडागर्दी है जो बीजेपी का काउंसलर राजेंदर इसके होटल पे माब लिंचिंग स्टैल में हमला किया क्या कोई खानून है या नहीं है बताईए कोई पुरसाने आल है नहीं है तेलंगाने में मुसल्मानों का बताईए है सर में जितने बाल है उतने सियासी कायदीन है टी आरेस में मुसलिम कायदीन है हूम मिनिस्टर मुसल्मान है असद अध इन उएसी है अकबर अध इन उएसी है जुम्ला सोला दिन हो गए आज की तारिक तक राजेंदर को गिरफतार नहीं किया गया अगर राजेंदर को गिरफतार नहीं किया गया तो खाजा मुहिन अदिन को भी आप नोटीज देना था उसको भी गिरफतार नहीं करना था हामिला बच्चा पेट में इनके मारने से लात बाकनमा इंजन बोली में ये बच्ची का सुस्राल है तो खाजा मुहिन अद्दीन की वालिदा के कंप्लेंट के उपर ये काउंसलर राजंदर को क्यों नहीं गिरफतार किया गया मैं कुछ पॉलीस वालों से बात किया तो ये मालूम हुआ कि वो लोग कंप्लेंट नहीं दिये पॉलीस सो मोटर एक्शन लेना था आप बताईए जैसा जगतियाल में बच्चे धरना दिये तो बच्चों के उपर एक एक बच्चों पर तीस तीस बच्चों पर केसस बुक करे वो यहां पर नहीं किया गया क्या वज़े है और एक बात मैं आपको बदलाना चाह रहा हूँ कि यह वही मेदक डिस्ट्रिक्ट में हुआ जहां की सुपरिडेंट आफ पॉलीस प्रिया दर्शनी मेडम हैशात में समझता हूँ ऑपियस तो uh महुमत खधीर का जहां वाकिया पेशाया था महुमत खधीर लाकब डेपका जो वाकिया पेशाया था यह वही सुपरिडेंट आफ पॉलीस है जो आज की तारिक देक भी खधीर के वाकिया के उपर ये फायार इश्यू नहीं की उनके पॉलिस के सरकल इंस्पेक्टर येसाई और दो होम गाड़ों के उपर तो ये वही सुप्रिजंट आफ पॉलिस के मातहद नरसापूर आता है ये नरसापूर में ये वाकिया हुआ जो मेदक डिस्टिक का वाकिया है हमारा करते हैं कि ये जो वाकिया पेश आया ठीक है आप खाजा मुनित दिन पर केस बुक करें उसको रिमांड करें हात नहीं उठाना चाहिए था एक सौमी के उपर इन्हें हात उठाया गल्ला पकड़ा घुंसा मारा इन्हें क्या करा नहीं मालूं उसका तो हमें कुछ थी पता नहीं चल रहा उसका लेकिन ये जो राजिंदर जो बीजेपी का काउंसलर है अच्छा और एक एक महाँ पर एक मज़े की बात ये है कि मुरली यादव जो वहां का मुनिस्पालेटी का नरसा नरसा पूर मुनिस्पालेटी का जो चेर्मेने पहले उने टी आरेस में ता हाली में कुछ दिन पहले बीजे पी जैन क्या होने तो आज की तारीख तक भी मैं समझता हूं कि उसको बी आरेस पार्टी से उसको सस्पन्ट नहीं किये बोलके मैं सुना हमारा मुतालवा है मजलिस बचाउ तहरी की तरफ से नर्सापूर सबिन इस्पेक्टर से नर्सापूर इंस्पेक्टर आफ पॉलिस से नर्सापूर इंस्पेक्टर आफ पॉलिस भी एक मुसल्मान है जो दिशा एंकाउंटर केस में वनावदी अक्यूजड है उन्हों और हाली में जो خदीर के मुहम्मत खदीर कस्टोडियल डेट में भी 인कोरी आफिसर है तो मेरा सरकल इंस्पेकटर नर्थारव नर्थापूर सबीन इस्पेकटर नर्थापूर डी required आव पोर सुप्रेडन्ट आव पोलीस इंद्रा प्रिया दर्शनी मेडम आईपियस और कलेक्टर सिरी राजश्री शाह आईएस महिमूद अली होम मिनिस्टर डिरेक्टर जर्रल आफ पॉलिस अंजनी कुमार सहाब के टी आर सहाब और हमारे हरी शरौ सहाब जो जो भी साहिबी एकराम हैं तमाम से हमारा मुतालेवा है कि ये जो राजिंदर बीजेपी का जो काउंसलर है इसके साथ पच्चास आदमी हैं आप देख सकते हैं वीडियो पे मैं फिर आपको बतलाओंगा कि पच्चास से साथ आदमी हैं जो उसकी जईफ वालदा को मार रही जो उसको आपके उसको मार रही पच्चास से साथ लोग है। पूरा माव है देखिए आप मारने में ये पूरों को आप गिरफ्तार करना चाहिए खानून जो है सब के लिए एक हिंदू के लिए एक है मिसल्मानों के लिए एक है केसी यार सहाप आप दिवारे लो पल लीजी आप आप समझ रहे होंगे कि अगर मैं ये बीजेपी के कारकुलों के खिलाफ में आएक्शन लूँगा तो शायद मैं आने वाले एक्शन में हार जाओंगा ऐसा नहीं हूंगा आप इंसे खिलाफ में आएक्शन नहीं लिए तो क्योंग से आप महरूम हो देंगे पचास से देखिए आप अलानिया बता रहा देख मार रहीं देखा आप इसके देखिए आप गोड़के देखिए मैं ये वीडियो दालने वाला हो आप लोग देखिए तो बेराल मेरा मुतालबा है कि राजिंदर बीजेपी कांसलर और उ इसकी वज़े से उसका पेट में बच्चा मर गया और वो मरावा बच्चा पैदा हुआ बोलके मालुआ दो दिन पहले और इसको जेल में डाल दिये तो इनके खिलाफ में खानूनी कारवाई करना चाहिए दो अलग-अलग मुखदमात बुक करना चाहिए एक वो जो घर पे हैं आप ताकतवर है केसियार साहब बहुत ताकत है आप में आप कोई आक्शन नहीं लिंगे थोड़े दिन पुरानी कांग्रेस की सरकार देखिए आप जो खातिल मुसलिम मुसल्मानों के उपर जलुम कर रही थी मक्का मजजीद बिलास्ट के बाद में उससे थोड़े दि पहले जो तिल्व देशम की सरकार थी जो फसी अदिन रफिय अदिन महिमुद अली के जो इंकाउंटर्स कर रही थी और आपके आजम अजीद का जो इंकाउंटर कर रही थी आज वो लोग कहां पर है देख लीजिए आप वो देख के जो है इस मजलुम का साथ दीजिए हमाम सारे हमारे अल्मा मशायखिन कैसा जाएंगे प्रगती बौन में कैसा विर्यानी खाएंगे फिर वोई हमारे हमारे हमेद मुम्मद खान साब आ जाएंगे फिर वोई हमारे तामीर मिलत वाले आ जाएंगे फिर वोई हमारे तमाम जमातों के लोग आएंगे और دیکھے یہ پچھلے मैं زیادہ پرانے واقعات نہیں سنا رہا ہوں یہ دو مہنے ایک مہنے میں کیا کیا واقعات ہوا کسٹوڈیل ڈیت ہوا میدک میں محمد خزیر کو مار دیا گیا جگتیال میں ایک مسلم خواتین کے ساتھ سبین اسپیکٹر بتتمید ہی کیا آج کی تاریخ تک بھی وہ سبین اسپیکٹر کو سسپنڈ نہیں کیا گیا ہے شوشل میڈیا پہ جب خزیر کا واقعہ ہوا تو کئی لوگ آئے بیچ میں بلے کہ اس کو असाद अदीन और एसी के बोलने पर नौकरी दिला दिये उसको फलाना कर दिये उसको कंबंसेशन दे दिये आज की टारीख तक खदीर की एहलिया को एक रुप्या नहीं मिला कोई नौकरी नहीं मिली ना तो वो खाति पुलिस होदेदारों पर मडर केस बुक हुआ जो जगतियाल का वाकिया हुआ उसका भी आप देख सकते हैं कि उस वाकिये में भी जो है सवीन इस्पेक्टर को आज तक सस्पेंड नहीं किया गया उल्टा जो है उसकी एहलिया के कंप्लेंट पे पेट में लाता है घुसे जो मारा उसकी तरफ से उसकी बच्ची की बहुत तभीएट खराब है वो रेस्ट में है उसका इलाज चल रहा है मैं तकरीबन आल्टरनेट डे उसकी बच्ची के भाई से और बच्ची के मामों से बात हो रही है मेरी तो जक्तियाल का ये वाकिया हुआ आदिलाबाद में मुसल्मानों का शोशल बाइकाट किया गया आदिलाबाद से थोड़ी दूर पे जो गउँ है तीस किलो मेटर दूर पे जखमियों को पोलीस वाले आदिलाबाद की पोलीस जो है तकरीमन 30 किलो मेटर दूर मैं समझते हूं उसका गौं का नाम याद नहीं आ रहा मुझे तो 20-25 किलो मेटर दूर जो उन्दा वली कुछ गौं है वो जखमियों को जो है उठा के लेकर जाके उनको रिमेंड कर दिया गया है और उसकी कारवाई चल रही है अदालत में हमारे कोई वकिल साभ है उसमें उसका केस लड़ रहे हैं उनों तो मेरा मुतालबा है कि ये जो नर्सापूर का वाकिया हुआ इसके पर तमाम अलमा मशायकीन दानिशवरान इसलाम तमाम सियासी जमातों के मुस्लिम खायदीन से डियारेस के मुस्लिम खायदीन से कांगरेस के मुस्लिम खायदीन से मेरी अपील है कि नर्सापूर के वाके पर आप लोग कामुच मत बैटिये एक जईव खातून को मारा गया है एक हमिला उरत का मार के उसके बच्चे को पेट में मार दिया गया है इतना बड़ा संगीन वाकिया हुआ आज नहीं बोलेंगे तो कब बोलेंगे मेरे भाई शुक्रिया यार दिन्दा सोबत बाखिए